हेलो एंड नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel SUCCESS MANTRA BY DEEPAK RAI में। मैं दीपक राय आप सभी छात्रों का हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूं। और दोस्तों UPPSC RO/ARO का एग्ज़ाम फरवरी में आपका प्रस्तावित है, ठीक है। और आप सब देख रहे हैं कि विभिन्न चैनल्स पर आप लोगों को कंटेंट दिया जा रहा है, एमसीक्यू फॉर्मेट में केवल प्रैक्टिस कराई जा रही है और एक घंटे में पंद्रह क्वेश्चन दस क्वेश्चन ही आप सॉल्व कर पा रहे हैं। अब आपके पास दोस्तों देखो इतना समय नहीं है, ठीक है, मेरी बातों को ध्यान से सुनना और इसको ध्यान में रखते हुए हम अपने चैनल पर आप लोगों के लिए एक ऐसा इनिशिएटिव शुरू कर रहे हैं जिसमें कि कम समय में, ठीक है, कम समय में आपके ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट सेक्शन आपके तैयार हो जाएं। हम एमसीक्यू भी आपको कराएंगे और ये डिटेल वीडियोस भी देंगे आपको यूट्यूब पर, ठीक है। और ऐसा कंटेंट आपको देंगे जो आपको बहुत ही कम रेयर केस में कोई यूट्यूब पर फ्री में दे रहा होगा, ठीक है। तो आज का जो टॉपिक है हमने उठाया है एग्रीकल्चर साइंस से, जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं वहीं से उसको हिट करिए, वही उसको पढ़िए। और अभी मैंने कहा ना कि भाई आप 80 दिनों में बहुत अच्छा कर सकते हैं। आपको 130 प्लस यानी 135, 130 के ऊपर अगर आप रहोगे 130 तक तो आपकी मेरिट बन जाएगी। और हिंदी में 55 प्लस और इधर आप अगर आप 80 कर जाते हो तो आप आराम से कट ऑफ क्लियर कर दोगे, ठीक है। मेरी बातों को ध्यान सुनिएगा। अब चलिए यहाँ पर देखिए जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, जो फैक्ट्स लेकर आया हूँ, जिसमें कि खाद्यान्न फसलों में से खाद्यान्न फसलें होती क्या हैं। खाद्यान्न फसलों में अगर हम गेहूं के संदर्भ में देखें, चा-, धान के संदर्भ यानी कि आपके चावल के संदर्भ में देखें, तो यहाँ से क्वेश्चन कहाँ से बनते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो खाद्यान्न फसलों आप, आप दोस्तों यहाँ पर देखेंगे, ठीक है, खाद्यान्न फसलें होती क्या हैं, ठीक है। तो खाद्यान्न फसलों से अभिप्राय घास फूल ग्रेमिनी के उन पौधों से है जिन्हें दाने के लिए उगाया जाता है, यानी कि जो दाने निकलते हैं, जैसे आप गेहूं हो गया, चावल हो गया, है ना, ये सब दाने होते हैं, उसके दाने के लिए उगाया जाता है। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर देखना है कि खाद्यान्न फसलें होती क्या हैं, और मेनली खाद्यान्न फसलें खाद्य फसलें होती हैं जिनका पर्पज होता है खाने के पर्पज से, है ना, जैसे, और नकदी फसलें जिनका मेन मोटिव होता है मार्केट में उसको बेचना, ठीक है, धन अर्जन करना। अब मेनली जो प्रमुख खाद्यान्न फसलों में गेहूं आता है, धान आता है, जौ को शामिल किया जाता है। ये ध्यान से देखिएगा, ये जो फैक्ट है ये शॉर्ट्स नोट्स टाइप की वीडियोस मैं आपको दे रहा हूँ और जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं मैं वो लाकर आपको दूंगा, ठीक है। मोटे खाद्यान्न में देखा जाए तो मोटे के अंतर्गत मक्का हो गया, ज्वार हो गया, बाजरा हो गया, मंडुआ सम्मिलित किया जाता है। और लघु खाद्यान्न में आप यहाँ पर रागी, कुटकी, चना ये सब आप देख सकते हैं। तो मेनली यहाँ से देखिए जो टॉपिक है आपका चावल, यानी कि इसको अगर हम बात करते हैं धान की जो रोपाई होती है चावल, और भारत में चावल मेनली आपका खाद्यान्न फसल है, चावल ही प्रमुख फसल है, खाद्यान्न फसल है। सबसे पहले चावल का अगर आप फैक्ट देखोगे तो ये किस कुल का है, ग्रेमिनी का है, क्योंकि ये खाद्यान्न फसल है। और आपको मैंने यही अभी ऊपर बताया कि ये किस कुल की है, ग्रेमिनी की है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप देखिए चावल का वनस्पतिक नाम ये पूछा जाता है, ओराइजा सटाइवा है, ठीक है, इसका जो वानस्पतिक नाम है। फसल तीन प्रकार की फसलें होती हैं, रबी, खरीफ, जायद, जिसमें कि ये खरीफ की फसल है और इसकी जलवायु कैसी होनी चाहिए, उष्णकटिबंधीय होनी चाहिए। ये उष्णकटिबंधीय जलवायु का ये क्या है, फसल है। बुआई कब होती है, जून जुलाई, यानी कि वर्षा, जब बारिश होती है, क्योंकि आप जानते हैं इसको सर्वाधिक आपका आवश्यकता होती है पानी की। आवश्यक तापमान इसको चाहिए 25 डिग्री सेंटीग्रेड और वर्षा 100 सेंटीमीटर से अधिक, है ना, 100 से 125 से इसके ऊपर के अधिक इसको बारिश की आवश्यकता होती है। अब ये जो फैक्ट है, यहाँ से देखिए प्रश्न यहाँ से भी पुटअप होते हैं, यहाँ से पुटअप होते हैं। आपसे पूछा जाता है भाई धान कौन सी फसल है, रबी की, खरीफ की है, कब बुआई होती है, ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं, शॉर्ट्स नोट्स के तौर पर आपको ये वीडियोज़ मिल रही है। धान में पोषक तत्व की आवश्यकता प्रति हेक्टेयर, तो भाई जब धान बुआई होती है, रोपाई होती है, तो उसमें पोषक तत्व भी तो चाहिए, कितने नाइट्रोजन, फास्फोरस, है ना, पोटेशियम, एनपीके का जो अनुपात होता है, तो करीब 80 से 120 किलोग्राम नाइट्रोजन की आवश्यकता है आपकी प्रति हेक्टेयर की यहाँ पर बात हो रही है। 40 से 60 ग्राम फास्फोरस है और 40 से 50 किलोग्राम, सॉरी किलोग्राम है, यहाँ पर किलोग्राम है, ये आपका पोटेशियम यानी कि पोटास कहा जाता है। अब देखिए धान की रोपाई प्रति हेक्टेयर 25 से 30 किलोग्राम, ठीक है, धान की रोपाई होती है, धान के पौधे रोपे जाते हैं। लेकिन वहीं पर आपका आर ओ आर ओ मेंस 2014 में जो प्रश्न पूछा गया था कि बासमती चावल की रोपाई हेतु उपयुक्त बीज दर क्या है, तो ये ध्यान रखना 15 से 20 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, ये आपके आर ओ आर ओ मेंस 14 में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। इस तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और धान का औसत उत्पादन प्रति हेक्टेयर 2718 किलोग्राम है। ये लेटेस्ट है, आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार डाटा है, ठीक है। अभी मैं आपको आर्थिक सर्वेक्षण का डाटा भी दिखाऊंगा। अब एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि देखो भाई, यूट्यूब पर मैं आपको फ्री फ्री आपको तो मैं दूंगा, वीडियोस फ्री दूंगा, लेकिन इसकी PDF, compile notes, mock test अगर आप सब चाहते हैं तो हमारा एक इनिशिएटिव है, बहुत ही नाम मात्र की फीस पर, कोई यहाँ पर आपसे ज़्यादा पैसा नहीं ले जा रहे हैं। हमने इस बैच का ही नाम रखा है ब्रह्मास्त्र बैच है, जिसमें 80 डेज चैलेंज मैंने रखा है, जिसमें आपको हर विषय का नोट्स मिलेगा। देखिए यहाँ पर बता दूं कि ये लेक्चर प्रोग्राम नहीं है, क्योंकि मैंने कहा कि आपके पास इतना समय नहीं है कि एक घंटे में आप एक टॉपिक डेढ़ घंटे में 10 क्वेश्चन 15 क्वेश्चन को सॉल्व करें। एक घंटे में कम से कम आप जब नोट्स और लेक्चर तैयार करेंगे, आप पढ़ोगे तो उसके हिसाब से आप मॉक टेस्ट लगाओगे तो आप एक घंटे में 40-50 क्वेश्चन आराम से करेंगे, ठीक है। मेरा कहने का ये मतलब है, ठीक।
आपको 140 क्वेश्चन करने हैं दो घंटे में, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा समय का उपयोग करके, क्योंकि जब आप देखो लेक्चर वीडियो देखेंगे तो एक टॉपिक देखने के लिए एक घंटे डेढ़ घंटे का लेक्चर देखेंगे, उसमें सारी चीज़ें हैं। तो आपके पास अगर कंपाइल नोट्स मिल जाता है, ठीक है, कंपाइल नोट्स मिल जाता है हर टॉपिक में, जैसे कि मैं ये आपको एग्रीकल्चर दे रहा हूँ, इसी के साथ history, geography, economics, polity, current affairs पूरे साल भर का मैं आपको पूरा दे रहा हूँ, सारी चीज़ें डेली आपको प्रैक्टिस क्विज कराई जाएगी। 40 फुल लेंथ मॉक टेस्ट दे रहा हूँ, जिसमें कि 140 प्रश्न हिंदी के, 60 प्रश्न, सॉरी 140 प्रश्न जीएस के हैं और 60 प्रश्न हिंदी का, पेपर फर्स्ट और paper second, total 40 full length mock test भी मैं आपको इस बैच में दे रहा हूँ। सालाना करंट अफेयर्स दे रहा हूँ एमसीक्यू फॉर्मेट में, मंथ वाइज पूरा है, डाउट सेशन होगा आपका। और इसी के साथ साथ यहाँ पर हम आपको जो हमारा हिंदी का बैच चल रहा है लक्ष्य और निबंध, जो कि प्री प्लस मेन है, ध्यान से सुनिएगा, लेना या लेना ये आपकी मर्जी है, लेकिन हम जो बेटर है आपके लिए वो लेकर आ रहे हैं। और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ, अगर आप इस बैच में जुड़ते हैं तो जो नोट्स हम आपको दे देंगे, अगर आप उतना कर ले जाते हैं, उतना पढ़ ले जाते हैं, मॉक टेस्ट लगा ले जाते हैं, आराम से आपकी कट ऑफ क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फीस है एक हज़ार रुपये है, मैंने कहा ना, लेकिन आपको मैं पचास परसेंट डिस्काउंट पर, यानी कि अगर आप ये कूपन कोड लगाते हैं RO80, आपको पाँच सौ रुपये में इस बैच में एंट्री मिल जाएगी। इस बैच में क्या-क्या चीज़ें हम आपको दे रहे हैं ये मैंने आपको बताया। कंप्लीट नोट्स आपको दी जा रही है जो कि प्री प्लस मेन दोनों में काम करेगा। चालीस फुल लेंथ प्री का मॉक टेस्ट हम यहाँ पर दे रहे हैं, ठीक है। डेली प्रैक्टिस क्विज आपको कराई जाएगी, जिससे कि जितना आपको रगड़ दिया जाएगा आप उतना निखर के बाहर आओगे। ईयरली करंट अफेयर्स है, हिंदी का कंप्लीट लाइव लेक्चर जो बैच है वो हम आपको दे रहे हैं। लेकिन और यहाँ पर अभी भी सौ रुपये का हम आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे रहे हैं, ठीक है, दिवाली ऑफर है। तो अगर आप RO80 लगाते हैं तो इस बैच में एंट्री आप मात्र चार सौ रुपये में ले सकते हैं, ठीक है। और बहुत सारे बच्चों ने इनरोल किया है, आप भी इसमें इनरोल कर होकर अपनी तैयारियों को अंतिम रूप दे सकते हैं, क्योंकि समय कम है आपके पास। मैंने कहा ना कि अभी भी अगर आप जीरो से शुरुआत कर रहे हैं, जीरो टू हीरो आप बन जाओगे, लेकिन जितना हम आपको देंगे ये प्रॉमिस आपको करना पड़ेगा कि आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। ये बैच देखिए हमारे एप्लीकेशन पर चलेगा, हमारा एप्लीकेशन का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप जाओगे डाउनलोड करोगे। इस बैच को आप लैपटॉप PC पर भी देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, मोबाइल एंड्रॉयड वर्जन भी है। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये लैपटॉप वर्जन है, ये आपको सारी जानकारी बैच में आपको दी जाएगी। तो जैसे ही यहाँ पर आप इसमें जाएंगे कोर्सेज में, ठीक है, कोर्सेज में जाएंगे, एक मिनट।
तो दोस्तों ये हमारी आप देख सकते हैं ये वेबसाइट के वर्जन भी है और यहाँ पर आपको ये ब्रह्मा बैच देखने को मिल रहा है, जिसमें आपको कंप्लीट टाइप और हैंड रिटन नोट्स आपको दिए जाएंगे। हिंदी वाला बैच फ्री दे रहा हूँ, कंप्लीट हिंदी निबंध का प्री और मेंस का बैच बिल्कुल फ्री है, जिसकी भी प्राइस ट्रिपल नाइन थी। आपको कूपन कोड लगाना है, चालीस फुल लेंथ मॉक टेस्ट है, Helpline Number मिलेगा, सारी चीज़ें हैं। ये हमारा नंबर हेल्पलाइन, तो आप इंटरेस्टेड हैं तो मात्र चार सौ रुपये में इस बैच में इनरोल कर सकते हैं। बहुत सारे छात्रों ने इनरोल किया है और बहुत सारी चीज़ें आपको इसमें हम इतने कंटेंट आपको दे देंगे, अगर आप इतना पढ़ लेते हैं तो आपकी कट ऑफ ईजिली क्लियर हो जाएगी। कूपन कोड आपको लगाना है आर ओ एट जीरो, ठीक है। तो ये थी जानकारी आपके पठन पाठन से। चलिए अपने टॉपिक पर वापस चलते हैं। इस बैच के लिए मेरा नंबर भी ये दिया गया, आप इस पर व्हाट्सअप या कॉल भी करके इंक्वायरी ले सकते हैं, ठीक है। R O eight zero coupon code लगाना है विदाउट स्पेस। अस्सी दिन का टारगेट है, इसलिए हमने एट जीरो यहाँ पर आपको नोट किया है। देखिए धान रोपण की विधियाँ, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो देखिए जहाँ से क्वेश्चन पूछे उसको आप हिट करिए, इधर उधर आपके पास भटकने का समय नहीं है कि पचास ठी किताबें ले लीजिए, पचास ठी दिन भर में दसों वीडियोस यूट्यूब पर आप देख रहे हो, तो वो चीज़ें टाइम टेकन है, ठीक है। जो मेरी सलाह है, जो मैं आपको एक्सपीरियंस के आधार पर दे रहा हूँ। देखो डब, डपोंग मेथड क्या है, ये धान रोपण की विधियाँ हैं, जिसमें क्या होता है, चावल उत्पादन की विधि जापान और फिलीपींस में प्रचलित है और इसमें रोपनी हेतु जो पौधे होते हैं बारहवें दिन तैयार हो जाते हैं। तो ये आपसे डपोंग मेथड पूछा जा सकता है, क्या है भाई ये। सीरी विधि, देखिए इसको श्री विधि कहा जाता है और इसका इंग्लिश में अगर देखोगे short form S R I SRI है, सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन, यानी कि चावल गहनीकरण विधि। इसमें क्या होता है, धान के कई पौधों को एक साथ ना रोपकर अलग-अलग एक-एक पौधों को रोपा जाता है, ठीक है, चावल गहनीकरण विधि। तो आपके सीरी विधि पूछा गया है, ये पूछा जाएगा भाई ये क्या है, तो चावल का है। अब देखिए सबसे महत्वपूर्ण जो ये फैक्ट यहाँ पर मैं आपको दे रहा हूँ, चावल में जो मौजूद पोषक तत्व हैं, चावल में प्रोटीन छः से सात परसेंट पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट छिहत्तर परसेंट पाया जाता है, ये ध्यान रखना। वसा दो से पाँच परसेंट और खनिज की मात्रा एक पॉइंट एक परसेंट पाया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट आंकड़ा। अब इसके बाद देखिए भारत में कुल कृषि क्षेत्रफल के बत्तीस प्रतिशत पर धान की खेती की जाती है और प्रमुख खाद्यान्न फसल क्या है, धान है, ये भी ध्यान रखना। और केंद्रीय धान अनुसंधान संस्था कहाँ पर है, कटक ओडिशा में है, यूपीपीसीएस में पूछा गया यह प्रश्न था। और इनकी जो धान की सबसे अधिक विकसित, अधिक उत्पादन देने वाली विकसित, इन्होंने विकसित किया था लूनी श्री है, ये सबसे अधिक आपकी क्या करती है, धान के उत्पादन देने वाली किस्म है। अब अन्य धान की प्रमुख प्रजातियों में अगर हम यहाँ पर देखें तो आप देख सकते हैं साकेत है, गोविंद है, कावेरी है, जया, सरजू, गौरी, श्वेता, भूदेव वर्षा चिंगम, माही सुगंधा यूपीपीसीएस मेंस पंद्रह में पूछा गया प्रश्न था। कृष्णा, हंसा, विजया, पद्मा, पूसा, सुगंधा फाइव, परानी दीप यूपीपीसीएस मेंस 2013। जो पूछे गए प्रश्न है यहाँ पर मैंने इसको हाईलाइट कर दिया है। शुष्क सम्राट ये धान की आपकी फसल किस्म है, आर ओ आर ओ मेंस सोलह में पूछा गया प्रश्न था। Pusa R H ten UPPCS mains पंद्रह में, पूसा तैंतीस, पूसा चौदह साठ, पूसा चौदह एक, पूसा पंद्रह सौ नौ, बासमती ग्यारह इक्कीस, बालाश्री, लूनाश्री, ठीक है, लूनी श्री वही आपका बासमती आई आर सिक्सटी. तो जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपको बोल्ड भी कर दिया, अलग से कलर भी कर दिया है। और मैंने कहा ना कि अगर ये फैक्ट अगर आप पढ़ ले जाते हो अस्सी दिन जो भी आपके पास बचे हुए पचासी दिन बचे हुए हैं, आपकी आराम से कट ऑफ क्लियर होगी। और हम आपको चालीस मॉक टेस्ट दे रहे हैं, महत्वपूर्ण अट्ठाईस सौ प्रश्न आपको जीएस में और बारह सौ प्रश्न आपको हम दे रहे हैं, हिंदी में दे रहे हैं। मॉक टेस्ट भी आपको मिल रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक लगाइए, ज़्यादा से ज़्यादा फैक्चुअल पढ़िए, लेटेस्ट आंकड़े पढ़िए, तो वो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। अब एक प्रश्न ये भी पूछा गया था यूपीपीसीएस 2010 में, क्या पूछा गया था? गोल्डन धान, भाई पूछा गया प्रश्न है, गोल्डन धान की जो किस्म है इसमें सबसे ज़्यादा विटामिन ए पाया जाता है, ठीक है, गोल्डन धान में। अब यहाँ पर देखिए जब चावल को धुलते हैं तो यहाँ से विटामिन बी वन, जिसको कि थायमीन, रासायनिक नाम क्या है, थायमीन है, यूपीपीसीएस 2009 में पूछा गया प्रश्न था। और जो पॉलिश किए हुए चावल की ऊपरी परत से भी थायमीन क्या होता है, नष्ट हो जाता है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। और ऐसे चावल का लगातार सेवन करने से कौन सा रोग होता है, बेरी बेरी रोग, विटामिन बी वन थायमीन की कमी से होता है। अब धान के प्रमुख अगर हम बात करते हैं रोगों की, तो जिसमें कि जीवाणुपण है, अंगमारी रोग, पर्ण झुलसा, पत्ती का झुलसा रोग, ब्लास्ट, ये ध्यान रखना पूछा गया है, झोंका रोग, खैरा रोग बहुत बार पूछा जाता है, बकानी रोग हो गया, स्टेम बोरर, कीट, लीफ फोल्ड कीट, हॉपर, ग्रास हॉपर, सैनिक कीट, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, ये ध्यान रखना रोगों में जीवाणुपण, ठीक। अब धान में लगने वाले प्रमुख कीट, तो सैनिक कीट यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आपका है। और धान का फुदका रोग भी होता है, जो प्रमुख कीट जो कीटाणु होते हैं धान का पत्ती का लपेटक। तो जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, और इसका आपको एमसीक्यू भी आपको उस बैच में दिया जाएगा। देखिए थ्योरी के साथ साथ आपको एमसीक्यू, चाहे आप हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटिक्स, सब कुछ आपको इस बैच में अवेलेबल है और वीडियोज यूट्यूब पर फ्री है आपके लिए। धान का प्रमुख खरपतवार सवा या सामा है, ये ध्यान रखना आप लोग। और अजोला और नील हरित शैवाल का उपयोग धान की फसल में नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए किया जाता है, है ना। और धान के खेत में ये एक दलदली भूमि में क्या होता है, मीथेन नामक आपका है ना गैस पाई जाती है, ये भी पूछा गया प्रश्न है, ये भी ध्यान रखना आप लोग, मीथेन दलदली धान खेत में।
अब यहाँ पर प्रोडक्शन की बात करते हैं, प्रोडक्शन लेटेस्ट आंकड़े जो हैं, प्रोडक्शन में इंडिया में देखें तो, भारत में देखें तो पश्चिम बंगाल नंबर वन पे है, लेटेस्ट आंकड़े है, ये ध्यान रखिएगा बाईस तेईस के। द्वितीय पर हमारा प्रदेश उत्तर प्रदेश है, ठीक है, थर्ड पर पंजाब है और विश्व के परिप्रेक्ष्य में चीन नंबर वन पे है और हम भारत सेकंड पर है। अब यहाँ पर मैं आपको आर्थिक सर्वेक्षण दिखाना चाहूँगा, आर्थिक समीक्षा 2022-23, ये सब कुछ आपको इस बैच में सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट आपको हम देंगे, ठीक है, मात्र चार सौ रुपये में। अगर आपको विश्वास है, आपको लगता है आप कंटेंट आप देख रहे हैं किस तरीके से आपके साथ मेहनत की जाएगी, तो आपका मोस्ट वेलकम है बैच में। और बताना देखिए हमारा काम है, वरना यूट्यूब पर बहुत सारे बैचेस, बहुत सारे कोर्सेज हैं, कौन क्या दे रहा है ये आप अपने से फैसला कर सकते हैं, ठीक है। थर्टी नाइन पेज पर देखिए, यहाँ पर है आपका प्रति हेक्टेयर पैदावार, ठीक है, प्रति हेक्टेयर पैदावार। चलिए थर्टी नाइन पर मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ जो आंकड़े यहाँ पर लेटेस्ट मैंने आपको ला कर दिया है, सिक्सटी नाइन आ गई, चलिए ठीक है, थर्टी सिक्स, ये बहुत ही महत्वपूर्ण आंकड़ा है आर्थिक सर्वेक्षण, ध्यान रखिएगा, यहाँ से प्रश्न आएगा और ये इसकी पीडीएफ भी मैं आपको बैच में दे दूंगा, या आप नेट से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ये तो नेट से ही डाउनलोड है, लेकिन जो कंटेंट जो कंपाइल नोट्स है वो सारी चीज़ें आपको हमारे बैच में मिलेंगी। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, चावल, यानी चावल आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, चावल। अब ये, इसका प्रति हेक्टेयर उत्पादन, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस बाईस, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस बाईस में यहाँ पर आपके लिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका कहाँ गया भाई, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस बाईस में, ठीक है, चावल यहाँ पर है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि आपका प्रति हेक्टेयर उत्पादन कितना हो रहा है, सत्ताईस सौ अट्ठारह, ठीक है, दो हज़ार सात सौ अट्ठारह किलोग्राम प्रति हेक्टेयर लेटेस्ट आंकड़ा। इसके पहले बीस इक्कीस में छब्बीस सौ सात था, उन्नीस बीस में छब्बीस बाईस, तो हालांकि ये पुराने आंकड़े नहीं, लेकिन फिर भी बीस इक्कीस और इक्कीस बाईस से क्वेश्चन बन सकता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। इसी के साथ अगर गेहूं देख लेंगे तो गेहूं आपका यहाँ पर पैंतीस सौ सात किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है, जो कि अगर देखा जाए इसके प्रीवियस में पैंतीस सौ इक्कीस, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पैंतीस सौ इक्कीस और पैंतीस सौ सात घटा है, है ना, आप देख सकते हैं घटा हुआ है आंकड़े जो अनुमानित आंकड़े हैं। तो इस तरीके से ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, ये भी ध्यान रखिएगा। और इसके बाद धान के बाद हम यहाँ पर अपना जो धान हो गया, अब गेहूं की बात करते हैं। गेहूं से प्रश्न बनते हैं, गेहूं से क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसको देखिए। ये भी आपका ग्रामिनी कुल का है, लेकिन इसका जो वानस्पतिक नाम है ध्यान रखना, ट्रिटिकम एस्टिवम, मेन इंपॉर्टेंट है। ये रबी की फसल आपको पता है, ये भी उष्णकटिबंधीय है। बुआई के समय अक्टूबर नवंबर है और उसके आवश्यक तापमान 10 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब आप जाड़े में बोई जाती है और गर्मियों में काटी जाती है। वर्षा देखें तो 75 से 80 सेंटीमीटर तक।
गेहूं में पोषक तत्व एनपीके कितनी मात्रा में आपसे पूछा जा सकता है कि नाइट्रोजन की प्रति हेक्टेयर कितनी पड़ती है, तो 130 से 150, फास्फोरस आपका 50 से 60 और 35 से 40 किलोग्राम पोटेशियम है। बुआई प्रति हेक्टेयर 100 किलोग्राम बीज, ये भी ध्यान रखना, गेहूं की बुआई प्रति हेक्टेयर कितना 100 किलोग्राम बीज होता है, लेकिन एक जो डिबलर विधि होती है इससे प्रति हेक्टेयर 20 से 30 किलोग्राम बीज बोया जाता है, ठीक है। डिबलर विधि ये भी ध्यान रखना, डिबलर विधि इससे संबंधित है गेहूं से, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, जैसे कि आपने देखा सीरी विधि। जीरो टिलेज फर्टिसीड ड्रिल नामक यंत्र गेहूं की बुआई में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये आपका क्या है, जीरो टिलेज फर्टिसीड ड्रिल नामक यंत्र, ये भी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। चलिए अपने अगले फैक्ट की ओर बढ़ते हैं। और गेहूं का औसत उत्पादन प्रति हेक्टेयर 3507 किलोग्राम, अभी मैंने आर्थिक सर्वेक्षण इक्कीस बाईस के अनुसार अनुमानित आपको बताया। अब गेहूं का सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट देखो, यहाँ पर प्रोटीन 8 से 15 परसेंट पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट पैंसठ से 70 परसेंट है, वसा 1.5 परसेंट और खनिज 2 परसेंट पाया जाता है। गेहूं में एक ग्लूटीन नामक प्रोटीन पाया जाता है जो अधिक मात्रा में, ये भी प्रश्न आपसे पूछा गया है, बना हुआ प्रश्न है। Vitamin B one, B two व विटामिन ई गेहूं में पाए जाते हैं, ये भी ध्यान रखना, vitamin B one, B two, vitamin E गेहूं में पाए जाते हैं। अब गेहूं में जो लगने वाला प्रमुख रोग है, करनाल बंट है, पीला किट है, भूरा किट है, काला किट है, सेहू। करनाल बंट ये पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। तो मैंने यही कहा ना कि आपको टू द पॉइंट सीधे टारगेट पे हिट करने वाले कंटेंट ही आपको मिलेंगे इस बैच में, और मात्र चार सौ रुपये आपके लिए हमने इस बैच की फ़ीस रखी दिवाली तक, है ना। इसके बाद 50 परसेंट ऑफ यानी कि पाँच सौ रुपये हो जाएगा। तो पहले सौ छात्रों के लिए यहाँ पर 400 हमने रखा था, लेकिन अभी भी मैंने यहाँ पर ऑफ कर दिया है दिवाली तक आपका। तो चार सौ रुपये में इनरोल होके आप कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं घर बैठे बिना किसी टेंशन के सब कुछ। देखिए आप इससे सेल्फ स्टडी कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए जितनी किताबें आप हैं, अलग-अलग किताबें आपके पास होनी चाहिए, फिर आपको कंटेंट ढूंढना पड़ेगा, उसमें आपका टाइम भी जाएगा। लेकिन अगर आपको कंटेंट टू द पॉइंट आपको मिल रहा है, डे बाय डे डेली आपको क्वेश्चन कराए जा रहे हैं, मॉक टेस्ट दिया जा रहा है, सब कुछ मिल रहा है, तो आप बस आपका पूरा फोकस क्या होगा, पढ़ने पर होगा, ठीक है, समझ रहे हैं। तो गेहूं का खरपतवार एक जो प्रमुख है वो है फेलेरिस माइनर, ठीक है, ये ध्यान रखना, ये पूछा गया प्रश्न है, जो गेहूं का मामा कहा जाता है। अब गेहूं उत्पादन में पहला राज्य उत्तर प्रदेश है, ध्यान रखना, और उत्तर प्रदेश गेहूं की प्रमुख क्या है, खाद्य फसल है, है ना। उत्तर गेहूं उत्तर प्रदेश की प्रमुख खाद्य फसल है। नकदी फसल क्या है, गन्ना है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। मध्य प्रदेश सेकंड प्लेस रखता है, पंजाब थर्ड रखता है, वर्ल्ड में चीन क्या है, पहले स्थान पर है, ठीक।
तो देखिए जितना मैंने आपको आज के इस वीडियो में बताया है, और ये वीडियो फ्री रहेगी आपके यूट्यूब पर, वीडियोस फ्री रहेंगी, और जो कुछ भी मैं ये पढ़ा रहा हूँ आपको ये सब कुछ topic wise notes, PDF notes और जितना मैंने आपको बताया है उस बैच में चार सौ रुपये मात्र अभी फीस है दिवाली तक, इसके बाद आपका पाँच सौ रुपये हो जाएगा। इसलिए मैंने इसका नाम ब्रह्मास्त्र रखा अस्सी दिनों में, और इतनी अच्छी तरीके से आपको हम इसमें तैयारी करा देंगे, कंटेंट दे देंगे भरपूर मात्रा में कि आपकी कट ऑफ एक सौ तीस प्लस आसान से क्लियर हो जाएगी। और किस तरीके से क्या है जिसमें कि डाउट सेशन में हम आपसे लाइव रूबरू होंगे, आपकी समस्याओं को भी समझेंगे, ठीक है। हर तरीके से आपको यहाँ पर इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कराया जाएगा, क्योंकि देखो भाई चार सौ ग्यारह पद है और ऐसी भर्ती, ऐसा मौका आप दोबारा बहुत कम देखने को मिलेगा, क्योंकि दो साल बाद तो भर्ती आई है और इसके बाद मेरे ख्याल से एक दो साल पता चला भर्ती ही ना आए तो आपको बैठना पड़ेगा, इंतजार करना पड़ेगा, ठीक है। तो सुनहरा मौका है, मर्जी आपकी है और कंटेंट हम आपको भरपूर मात्रा में देंगे। तो इसलिए इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं या सीधे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा ऐप, ऐप का लिंक है, जाकर वहाँ से डाउनलोड करके आप बैच परचेस करके पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं। किसी प्रकार समस्या होने पर या कोई डाउट है तो आप हमें कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद और happy Diwali to all of you. Mata Lakshmi ji की कृपा बनी रहे और आप सब का जो कैरियर है, है ना, जो आपका टारगेट है वो आपको अचीव हो। इन्हीं सब शुभकामनाओं के साथ इस वीडियो को हम लेते हैं विदा। Thank you, take care, bye bye.